देहि सौभाग्य माँ देहि परम सुखम, स्वरूप देहि देहि यशो वैभव। इसी कामना के साथ जी मीडिया के तमाम दर्शकों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। और हम पूरी तरीके से तैयार हैं पूरे विधि विधान के साथ, कैसे आपको पूजा करनी है, कैसे आपको माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना है, ताकि आप सभी के जीवन में सुख संपन्नता आए और आप सभी के जीवन में खुशियों की बहार रहे। हमारे साथ आचार्य जी मौजूद है जो आपको पूरी विधि विधान के साथ पूजा करने की तरीका आपको बताएंगे। और क्योंकि दीपावली खास दिन होता है, क्या संयोग इस बार बन रहा है, कितना महत्वपूर्ण है इस बार का दीपावली, क्या खास है इस दिन, सब आपको बताएंगे। तो आचार्य जी आपका बहुत स्वागत है, बहुत हार्दिक शुभकामनाएं आपको दीपावली की।
नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं।
सबसे पहले तो आप हमारे दर्शकों को यही बताइए कि क्या खास आज के दिन है, और एक कंफ्यूजन बनी हुई है लोगों में अमावस्या को लेकर के, क्योंकि अगले ही दिन तिथि पड़ रही है, तो ऐसे में दीपावली किस दिन है, आज या फिर किस दिन मनाई जानी है?
दीपावली एक आनंद का पर्व है। भारतीय संस्कृति सब लोगों को सबसे पहले तो हमारे समस्त जी परिवार की तरफ से दीपावली की बहुत बहुत शुभकामना। सबसे पहले तो ये देखिए, अमावस्या भारतीय संस्कृति के अनुसार से कार्तिक मास की अमावस्या है, दीपावली का महापर्व रहता है। इस बार अमावस्या के दिन विशेष तौर पर ग्रहण पड़ रहा है। ग्रहण का सूतक काल करीब करीब अमावस्या के दिन यानी करीब 25 तारीख को सुबह 4 बजे से आरंभ हो जाएगा। तो दीपावली के जो महारात्रि रहेगी वो आज यानी 24 तारीख को दीपावली की महारात्रि चतुर्दशी। इस दिन छोटी दिवाली, बड़ी दिवाली, हनुमान जी की जयंती, साथ में रूप चौदस, अनेक उत्सव एक साथ सम्मिलित होकर इस बार सुंदर योग बना रहे हैं। यानी समस्त प्रकार से बड़े शुभ दिवस का, वैसे अलग अलग दिवस होते हैं तो इसको पॉजिटिवली इस प्रकार से लें कि सारे के सारे सब एक ही दिन इतने बढ़िया आनंद का मुहूर्त बन गया है। तो सब मिलकर सबका समस्त देवों का पूजन करके हम अपने जीवन में भगवती महालक्ष्मी का पदार्पण करा सकते हैं। गणेश जी की आराधना करके हमारे समस्त विघ्नों को दूर कर सकते हैं। भगवान कृष्ण के आशीर्वाद से धर्मपरायण हम हो सकते हैं, क्योंकि नरकासुर का वध उन्होंने संहार उन्होंने किया था। साथ साथ हनुमान जी की शक्ति को प्राप्त कर सकते हैं, वीरता हमारे जीवन में आ सकती है, भक्ति हमारे भाव में उत्पन्न हो सकती है। तो ये सबसे सुंदर दिवस है कि इस बार छोटी दिवाली बड़ी दिवाली का सुंदर योग एक दिन पड़ गया है। तो वो चतुर्दशी के दिन शाम के समय जो है अमावस्या का आगमन हो जाएगा, तो बड़ा शुभ मुहूर्त बन जाएगा। नक्षत्र इत्यादि सब शुभ हो गए हैं, तो बड़ा सुंदर मुहूर्त है। हम भगवान की आराधना करने के लिए सब लोग अपने घर में विद्यमान है और बड़े आनंद से दीपावली का पूजन हमारे साथ मिलकर आप करेंगे। तो जो विधि हम संक्षिप्त विधि आपके समक्ष उपस्थित करने जा रहे हैं, समस्त प्रकार से कल्याण को प्रशस्त कराने वाली है, आनंद भाव उत्पन्न करने वाली, आपके मनोरथों को सिद्ध करने वाली होगी। ये समस्त सामग्री है, इसको भी हम बताएंगे, लेकिन सबसे पहले क्यों ना मुहूर्त के बारे में बात कर लें।
बिल्कुल आचार्य जी, मुहूर्त जानना बहुत जरूरी है क्योंकि हमारे सभी दर्शक तैयार होंगे वो भी पूजा करने के लिए। तो सबसे पहले आप बताइए कि कौन सा समय उचित है।
देखिए, दीपावली का वैसे तो आप मान के चले पूरा दिन सूर्य उदय से लेकर रात्रि तक का मुहूर्त है अनुसूज साया माना जाता है। पूरा दिन ही प्रशस्त है, कोई दिक्कत नहीं है, सब लोग पूजा कर सकते हैं। लेकिन सबसे श्रेष्ठ काल जो है वो सूर्यास्त के बाद घर में जब पूजा की जाती है, सूर्यास्त के बाद वृषभ लग्न जब आरंभ हो जाती है, तो हमने उसका एक पैटर्न सेट किया है। दिल्ली वालों के लिए यदि बात करें तो 9:25 करीब करीब 7:25 से लेकर 9:15 तक का समय रहेगा। मुंबई के लिए बात करें तो वो समय सबसे श्रेष्ठ रहेगा कि शाम को करीब करीब 7:50 से लेकर 9:50 तक का मुहूर्त रहेगा। लखनऊ की यदि बात करें तो वो अच्छा काल रहेगा करीब 7:30 से लेकर 9:10 तक का। अहमदाबाद वालों के लिए जो समय है, क्योंकि सूर्य उदय में थोड़ा फर्क होता है, सूर्यास्त में थोड़ा फर्क होता है, तो उसके हिसाब से 7:55 से लेकर करीब 9:45 तक का समय सबसे श्रेष्ठ काल माना जाएगा। वहीं चंडीगढ़ की बात करें तो करीब करीब 7:30 से लेकर करीब 9:20 तक का मुहूर्त रहेगा। व्यापारिक संस्थानों के सब, क्योंकि व्यापार में बहुत सारे लोग रहते हैं, तो उस समय का मुहूर्त भी नोट कर लीजिए। दोपहर को 15 बज के यानी 3:05 से लेकर करीब करीब 4:35 तक का समय बड़ा अच्छा रहेगा। और सायंकाल एक मुहूर्त और बन रहा है, उसका भी लाभ ले सकते हैं। करीब 5:25 से लेकर रात्रि करीब करीब 11 बजे तक का मुहूर्त बड़ा ही शुभ है, तो आप इस सब का लाभ ले सकते हैं। ऐसे में आप बड़े श्रद्धा के साथ, पवित्र मन से, आनंद भाव से और भगवान के श्री चरणों में ध्यान को मग्न कर कर समस्त परिवार के साथ एकजुट होकर भगवान की आराधना करें, कल्याण का मार्ग प्रशस्त होगा।
अच्छा आचार्य जी, दीपावली है, माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने का दिन है, तो कौन कौन सी सामग्री होनी चाहिए जिससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो? हालांकि कहा जाता है कि जितनी शक्ति उतनी भक्ति, तो कौन कौन सी सामग्री होनी चाहिए?
देखिए, आपकी श्रद्धा, हमारे यहाँ व्यवस्थाएं हैं पंचोपचार पूजन, षोडशोपचार पूजन, पंच यानी पांच चीज इकट्ठी कर लो, धूप दीप चावल इत्यादि नैवेद्य, ये पांच चीज हो गई। अगर श्रद्धा है तो षोडशोपचार, 16 चीजें इकट्ठी करके भगवान की पूजा कर सकते हैं। उसके और श्रद्धा है तो 64 उपचार पूजन, यानी 64 चीजें व्यवस्था करके उसके बाद राज्योपचार पूजा की जाती है कि जितनी व्यवस्था है उससे भी श्रेष्ठ भारतीय संस्कृति में कहा गया मानस पूजा, मन का राज्य जहां पर हो, कि मैं स्वर्ण पात्रों में व्यवस्था करके बहुत बड़ी व्यवस्था में बड़ी सुंदर तरीके से बनाकर मन का राज्य के हिसाब से पूजा करेंगे तो वो सबसे श्रेष्ठ मानी जाती है। और तो आपके अनुसार से कर सकते हैं। हमने समस्त जी परिवार की तरफ से ये सुंदर व्यवस्था करी है। सबसे पहले महालक्ष्मी को पूजन की व्यवस्था बनानी चाहिए। ये सामग्री आपके समक्ष है, तो महालक्ष्मी और श्री गणेश की मूर्ति, आप अगर ये मूर्ति अवेलेबल नहीं करा पा रहे हैं तो गौरी गणेश को इस प्रकार से स्थापित कर सकते हैं। दो सुपारियों में इस प्रकार से कलावा बांधकर इनको गौरी गणेश के रूप में स्थापित कर सकते हैं। साथ में नवग्रह की पूजा की जाती है। श्री की, लक्ष्मी की, भगवती श्री यानी लक्ष्मी की प्रतीक, लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है। ओमकार और स्वास्थ्य की पूजा की जाती है। फिर साथ साथ वास्तुदेव की पूजा की जाती है, षोडश मातृका की पूजा की जाती है, अष्ट चिरंजीवी की पूजा की जाती है और साथ में दीपों की पूजा की जाती है। शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम सुख संपदाम शत्रु बुद्धिनाशाय दीप ज्योति नमस्तुते। इस प्रकार से समस्त दीपों की पूजा करने की सुंदर व्यवस्था रहती है।
अच्छा आचार्य जी, माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश जी के अलावा और भी कौन से देव भगवान की, देवता की पूजा इस दिन करनी चाहिए जिससे सुख समृद्धि हमेशा जीवन में बनी रहे?
देखिए, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कुबेर जी की पूजा, क्योंकि धनाध्यक्ष कुबेर जी है, वो समस्त व्यवस्थाओं के मालिक वही माने जाते हैं, तो कुबेर जी की पूजा अवश्य विशेष तौर पे की जाती है। तो महालक्ष्मी के रूप में स्थापित है, यहाँ पर उनका श्री विग्रह लगा दिया जाता है, उनको पिंडी रूप में उनको स्थापित कर लिया जाता है, उनकी पूजा श्री यंत्र की पूजा की जाती है। आपकी विशेष तौर पर जहां धन रखते हैं तिजोरी की पूजा की जाती है, कमल दवात की पूजा की जाती है। तो इन सब चीजों का उपयोग करके जो सब चीजें हमारे घर में श्री का आगमन कराती हैं, आपके घर की पूजा की जाती है।
आपके घर के देवताओं की पूजा की जाती है, माता पिता की पूजा की जाती है, गुरु की पूजा की जाती है। तो इतने सुंदर तरीके से आप सुंदर व्यवस्था करके कर सकते हैं। तो सामान हम सबसे पहले देख लेते हैं, जैसे मैंने बताया गौरी गणेश की पूजा करें, खील विशेष तौर पर, और खील पताशे, ये महालक्ष्मी को सबसे बढ़िया चीज मानी जाती है। ये खील पताशे पुराने जमाने में आप लोग देखते होंगे, जब हम छोटे थे तो ये खील पताशे घर में आए थे, तो ये खील पताशे भगवती महालक्ष्मी का प्रतीक माने जाते हैं। ये मखाने बहुत इंपॉर्टेंट है आज की तारीख में पूजा करते वक्त। और ये कमल के पुष्प, ये कमल के पुष्प खास है। इनका मैं एक विधि बताने वाला हूं कार्यक्रम के अंत में कि कैसे आप पूरे वर्ष, महालक्ष्मी को चंचला कहा जाता है, तो चंचला है महालक्ष्मी, तो ऐसे में महालक्ष्मी को आपके घर में कैसे पूरे वर्ष के लिए स्थापित कर सकते हैं, वहां ये सामग्री काम आने वाली है। कमल का फूल और मखाने चमत्कार उपस्थित करने वाले हैं, ये भी सूत्र हम आपको बताएंगे। पहले पूजा का सुंदर व्यवस्था आरंभ कर लेते हैं और साथ में
अच्छा, पूजा शुरू करने से पहले आचार्य जी मैं ये आपसे जानना चाहूंगी, हमारे तमाम दर्शक हमें देख रहे हैं, इन सामग्रियों में से वो कौन सी सामग्री है जो निश्चित तौर पर होनी ही चाहिए और कौन सी ऐसी सामग्री है जिसे छोड़ा भी जा सकता है?
देखिए आपकी श्रद्धा के अनुसार से मैंने कहा, सबसे पहले पंचोपचार पूजन, जल अवश्य होना चाहिए, साथ में चावल, रोली और ये साथ में कलावा इत्यादि, इन चीजों के द्वारा पुष्प, नैवेद्य, ये सब चीजें मुख्य चीजें हैं जिनको अवश्य रखना चाहिए। दीपक अवश्य रखने चाहिए। इन सबको आवश्यकता के अनुसार से रखकर आप अपनी समस्त पूजा आरंभ कर सकते हैं और जीवन में कल्याण का मार्ग प्रशस्त कर सकते हैं।
चलिए आचार्य, जब हम पूजा अपनी शुरू करते हैं।
जी हाँ, सबसे पहले पूजन के लिए सबसे पहले क्या करना है आपको, पवित्रीकरण करना है और उससे पहले स्तवन भगवान का। मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनो हरि। और साथ साथ महालक्ष्मी का स्तवन, या श्री स्वयं सुखिदिनां भवने स्वलक्ष्मी पापात्मनां कृतिधियां हृदये सुबुद्धि श्रद्धा सदां कुलजर प्रभवस्य लज्जा ताम त्वां नतास्म परिपालय देवी विश्वम। ये प्रार्थना करने के बाद सबसे पहले क्या किया जाता है, आचमन और पवित्रीकरण। ओम पवित्रा पवित्रो वा सर्वावस्थांगतोपि वा या स्मरेत् पुंडरीकाक्षं सवाह्य भंतर शुचि पुंडरीकाक्ष पुनातु। इसके बाद आचमन इत्यादि किया जाता है। केशवाय नमः, माधवाय नमः, नारायण नमः, तीन बार इस प्रकार से हाथ में जल लेकर फिर उसको इस प्रकार से ऊपर से ले लिया जाता है। केशवाय नमः, माधवाय नमः, नारायणाय नमः, मुख शुद्धि के लिए ये आचमन आपने बाह्य मंत्र से कर लिया। उसके बाद आचमन करने के उपरांत हस्ता उपरक्षालय गोविंदाय नमो नमः। कई बार लोग गलती कर लेते हैं कि इस प्रकार से आचमन लेकर इसको जूठा कर लेते हैं हाथ को, तो क्या होता है उसके बाद सिर पर भी लगा लेते हैं, तो आपका हाथ तो जूठा हुआ, आपने पूजा से पहले अपने सिर को भी जूठा कर लिया, क्योंकि ऊपर से पानी चल ले, जल केवल इतना कि मुख शुद्ध हो जाए, क्योंकि इस जल में भगवान का नाम वास हो गया तो आपने शुद्धि कर ली। और उसके बाद सबसे पहले स्वस्ति वाचन मंगल मंत्रान पठेत। तो ये हाथ में पुष्प रखे, और ये पुष्प भी बहुत खास है, ये अपराजिता के पुष्प में साक्षात महालक्ष्मी के पुष्प माने जाते हैं। और कहा जाता है कि यदि आज की दिवाली की महारात्रि पे इस पेड़ को अपने घर में लगा लेंगे तो हमेशा महालक्ष्मी वास करेंगे। ओम स्वस्ति न इंद्र वृद्धश्रवा स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तारक्षो अरिष्टानि मेः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। भगवान का स्तवन, भगवान का आवाहन और उसके बाद भगवान का आवाहन करने के उपरांत सबसे पहले संकल्प किया जाता है। हाथ में थोड़े से चावल, ये जल संकल्प ले, थोड़ा सा थोड़ा जल लेकर हाथ में थोड़े से पुष्प रखकर साथ में एक बेलपत्र रखें और भगवान का संकल्प किया जाता है इस प्रकार से। ओम विष्णु विष्णु विष्णु, भगवान का 3 बार नाम लें। अगर संस्कृत में संकल्प नहीं बोल सकते हैं तो केवल यही सोच लें कि मैं आज इस तिथि में इस अमुक वार पे ये अपनी मनोकामना सिद्धि के लिए, भगवान की प्रसन्नता के लिए कर रहा हूं। इस प्रकार संकल्प में संक्षिप्त संकल्प आपके समक्ष बोलता हूं। ओम विष्णु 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 नमः परमात्मने श्री प्राण पुरुषोत्तमस्य विष्णु राज्ञ प्रवर्तमान सद्य ब्रह्मण द्वितीयार्ध शीर्षत्वारः कल्पे वैवस्वतंतरे अष्टाविंशति कल्प जम्बूद्वीपे भारतवर्षे भरतखंडे आर्य अवर्तांतर्गते दिल्ली नगर या दिल्ली में जहां बैठे हैं वहां का अमुक स्थान, अमुक तिथि, अमुक वार और उसके बाद अपना नाम, अपना गोत्र, मैं विक्रमादित्य कौशिक गोत्र उत्पन्न। इस प्रकार से आज इस समय, इस वेला में, आज इस मुहूर्त में भगवती की प्रसन्नता के निमित्त, भगवती की लक्ष्मी प्राप्त करने के निमित्त, अपने घर में समस्त सुख प्राप्ति के निमित्त, समस्त कष्टों को दूर करने के लिए, गृहजन पीड़ाओं को निवारण करने के लिए माँ भगवती का पूजन करता हूँ, गणेशाम्बिका का पूजन करता हूँ। ये संकल्प लेकर यहाँ छोड़ दें और उसके बाद सबसे पहले समस्त देवताओं का आह्वान किया जाता है। इस प्रकार से चावल लेके उल्टे हाथ में और फिर एक एक करके सीधे हाथ से छोड़ते जाएंगे। ओम गंगणपतये नमः, ओम अंबाई नमः, ओम वरुणाय नमः, ओम गौरी गणेशाय नमः। ओम ओंकारं बिंदु संयुक्तं नित्यं ध्यायन्तं कामदं मोक्षदं चैव ओंकाराय नमो नमः। श्रीश्च ते लक्ष्मीश्च पत्या बहोरात्रि अनिरूपमश्विनौ ध्यातं माष्कन्निखाणम् ओम मयिखा सर्वलोकं मयिखाण श्रियै नमः। उसके बाद समस्त देवताओं का वास करते हुए समस्त सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः। इस प्रकार से जल, थोड़ा चावल लेकर समस्त देवताओं का आवाहन कर दिया जाता है। उसके बाद आपने आवाहन कर लिया। अब भगवान को स्नान कराने के लिए सबसे पहले ओम से ये जल लेकर थोड़ा सा इस प्रकार से जल, थोड़ा जल छिड़क दीजिए। सर्वोपचारार्थे गंधाक्षत पुष्पाणि समर्पयामि, स्नानम समर्पयामि। स्नान के निमित्त यहाँ पे थोड़ा सा जल छोड़ दिया जाता है। फिर भगवान को ये वस्त्र अर्पित किए जाएंगे। ओम युवा शुभ, ये वस्त्र भगवान को वस्त्रोपवस्त्रम समर्पयामि। इस प्रकार से समस्त ये वस्त्र उपवस्त्र भगवान को समर्पित करें। ये वस्त्र उपवस्त्र भगवान को इस प्रकार से समर्पित करके ये वस्त्रोपवस्त्रम समर्पयामि। वस्त्र के उपरांत भगवान को थोड़ा सा जल लेकर यहाँ छोड़ दिया जाता है आगे कि जो वस्त्र आपने धारण किया इसके बाद यहाँ नीचे जल छोड़ दिया जाता है। फिर भगवान को तिलक लगाया जाता है। ओम गंधद्वाराम दुराधर्षाम नित्यपुष्टाम करीषणीम ईश्वरीम सर्वभूतानां तामिहोपहवे श्रियम्।
भगवान को गंध इत्यादि, तिलक इत्यादि समर्पित करने के बाद अक्षत चावल, अक्षदान समर्पयामि, अक्षत भगवान को समर्पित करें। और अक्षत समर्पित करने के उपरांत भगवान को पुष्पमालम माल्यादीनि सुगंधीनि मालित्यादीनि वै प्रभु मया हितानि पुष्पाणि पूजार्थं प्रतिगृह्यताम। पुष्पमाला भगवान को समर्पित करें। पुष्पमाला इत्यादि से अलंकृत करने के निमित्त भगवान को समर्पित की। फिर बिल्वपत्र भगवान को समर्पित है। नमो विल्मिने च कवर्चिने च नमो वर्मिने च वरूदिने च नमः सुताय सुत्सेनाय दुन्दुभ्याय च हनन्याय च। अब गौरी गणेश की पूजा की जा रही है तो विशेष तौर पर इस बात का ध्यान रखें, दूर्वा अवश्य चढ़ानी चाहिए भगवान गणेश पर, भगवती पर दूर्वा नहीं चढ़ती है, तो भगवान गणेश पर दूर्वा कांडात कांडात मंत्र पढ़ते हुए भगवान को दूर्वा समर्पित करें। दूर्वा समर्पित करने के उपरांत भगवान के निमित्त आपने जो पूजा की उसके बाद भगवान को दीप दिखाया जाता है। धूपम आग्रापयामि तथा प्रत्यक्ष दीपम दर्शयामि, धूप इत्यादि दीप इत्यादि भगवान को दर्शन करें। और उसके बाद कहा जाता है कि धूप को हाथ लगाने के उपरांत पुनः हस्ता प्रक्षाल्य, हाथ धो लिए जाते हैं। इस बात का देखिए आचमन का विशेष तौर पर ध्यान रखें, क्योंकि दीप को हाथ लगाया तो उसके बाद अवश्य हाथ धो ले। और उसके बाद भगवान का ध्यान करते हुए नैवेद्य भगवान को समर्पित करें। ओम नाभ्या आसीदंतरिक्षग्वं शीष्णो देव समवर्तत पद्भ्यां भूमृति सहस्रोत्रात् तथा लोका आकल्पयन्ना तुदिं वस्तु गोविंदम तुभ्यमेव समर्पयेत्। भगवान को ये भाव रखें कि आप ही की चीजें आप ही को समर्पित करें। तुदियम वस्तु गोविंदम, आप ही ने दिए, आप ही को हम समर्पित कर रहे हैं। इस बात का ध्यान रखें कि नैवेद्य के अंदर खीर, पताशे इत्यादि ये समस्त प्रकार से भगवान को समर्पित किया जाती है। ओम नाभ्या आसीद अंतरिक्षगुं शीष्णो देव समवर्तत पद्भ्यां भूमिति सह श्रोत्रात् तथा लोकाम आकल्पयन्न नैवेद्यम नैवेद्यांते आचमनीयम। उसके बाद भगवान को पुनः मुख शुद्धि के लिए आचमन समर्पित किया जाता है। मुख शुद्धि आचमनम जलाचमनीयम समर्पयामि। और उसके बाद भगवान को सुगंधित तैल, देखिए सुगंधी दिवाली का प्रतीक जो है सुगंधी का है, जहां सुगंधी होगी वहां भगवान का वास स्वयं होगा। ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृता। सुगंधित तैलम समर्पयामि। सुगंधित तैल के उपरांत भगवान को आपने जो कुछ पूजा इत्यादि समर्पित करी उसके बाद विशेष अर्घ समर्पित किया जाता है, जिससे आपकी कोई पूजा में दोष रह गया हो तो वो सब भगवान क्षमा करें। रक्ष रक्ष गणाध्यक्ष रक्ष त्रैलोक रक्षका भक्तानाम अभयं कर्ता त्राता भव द्वै मातु कृपा छंदो खणमातुर वर्धम वरम देहि वांछितम वांछितान अनेन सफलार्घेन फलतो सुता मम। की भगवान आपको मैंने विशेष अर्घ समर्पित किया, जो पूजा में त्रुटि रह गई हो तो वो सब क्षमा में आप मुझे प्रार्थना, मेरी प्रार्थना यह है कि मुझे क्षमा करें। तो उसके बाद प्रार्थना की जाती है और प्रार्थना में श्री गणेश इत्यादि समस्त देवताओं की प्रार्थना।
ओम सुमुखश्चैकदन्तश्च कपिलो गजकर्णकः लंबोदरश्च विकटो विघ्ननाशो विनायक धूम्रकेतुर्गणाध्यक्षो भालचन्द्रो गजानन द्वादशेतानि नामानि या पठे शृणुयादपि विद्यारंभे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे संकटे चैव विघ्नस्तस्य न जायते। सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी।
तो आचार्य जी ने बहुत अच्छे से बताया कि जब आप पूजा कर रहे होंगे उस वक्त आपकी पूजा सफल हुई या नहीं, ये आप जान सकते हैं अपने ही दिए के लौ से। लेकिन आचार्य जी, जिस तरीके से दीपक की जो ये जब जलती है, जब हम पूजा कर रहे होते हैं, कभी कभी लौ बुझ भी जाती है, तो वो कैसा संकेत होता है, उस वक्त क्या करना चाहिए?
देखिए, जीवन में आपने पूजा, हमारा जो दीपक है कर्म का साक्षी माना जाता है कि हमने जब सबसे पहले दीपक पूजा करने से पहले दीपक को आप पूजा करते हैं कि हे प्रभु, आपको हमने आपको साक्षी माना है, आप हमारे कर्म के साक्षी हैं, तो आप जब तक हम पूजा करें तब तक आप स्थिर भाव से रहें। कई बार गलती से पुष्प पड़ गया, कुछ हो गया, बुझ गया, तो वो एक अपशगुन माना जाता है। तो क्या करें उसके बाद एक मंत्र है हमारे यहाँ, सर्वा शरणागत दीनार्तो परित्राण परायणे सर्वशार्ति हरे देवी नारायणी नमोस्तुते। ऐसा करके नमन कर लें, एक बार दंडवत प्रणाम करें और फिर जरा जो हमने थोड़ी सी गलती हुई हो कि हमें क्षमा करें। तो ऐसा मन में भाव ना लाए, एक स्वाभाविक चीज़ है, कई बार बुझ जाती है तो उसको पुनः प्रज्वलित कर दें, उससे आपके शगुन को शुभ कर सकते हैं, आप शगुन को शुभ भी कर सकते हैं। लेकिन कोशिश करनी चाहिए कि हवा हवा से बुझे ना, तो ऐसी सुंदर व्यवस्था बना के रखनी चाहिए आपको।
अब आचार्य जी आपसे जानना चाहेंगे राशिवार तरीके से कि राशि के अनुसार ये दीपावली कितनी शुभ बन रही है।
राशियों के अनुसार जान लेते हैं किस प्रकार से आप अपने अपने जीवन को और कल्याणमय बना सकते हैं। वैसे तो मेष राशि वालों के लिए मंगल बहुत अच्छी अवस्था में स्थित है, तो आपके लिए राशि बहुत शुभ होने वाली है आपकी दीपावली। तो श्रीं श्रियै नमः इस मंत्र का जप करके आप समस्त पूजा में इस मंत्र का एक माला जप कर लीजिए, कल्याणकारी मार्ग प्रशस्त होंगे। वृषभ राशि वालों के लिए जो है शुक्र का प्रतीक है और शुक्र जो है इस वक्त बड़े शुभ ग्रह में योग बना रहे हैं, तो ह्रीं महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का जप करते हुए आप समस्त पूजा इत्यादि करें, एक माला इसका जप करें, आपके लिए कल्याणकारी योग बनेंगे। मिथुन राशि बुध प्रधान राशि और बुध आजकल अभी भी जो है परिवर्तन होकर अच्छे आगे जा रहे हैं, स्वराशि में चल रहे हैं, तो आपके लिए भी दीपावली बहुत शुभ हो। आपके लिए मंत्र रहेगा ओम श्रीं कमलायै नमः। ये कमल के पुष्पों से जिनका नाम रखा गया है कमलायै नमः, इस मंत्र का आप जप कर सकते हैं। वहीं कर्क राशि वालों के लिए मंत्र रहेगा ओम श्रीं संपत्तये नमः, इस मंत्र का जप करें, आपके लिए कल्याणकारी योग बनेंगे। सिंह राशि वालों के लिए ओम ह्रीं नारायणी नमः इस मंत्र का जप करते हुए आप दिवाली का पूजन करेंगे तो बहुत शुभ रहेगा। कन्या राशि वालों के लिए ओम पद्मायै नमः इस मंत्र का जप करें और वही तुला राशि वालों के लिए ओम ह्रीं चंचलायै नमः इस मंत्र का जप करें। वहीं वृश्चिक राशि वालों की बात करें तो ओम ह्रीं विशेष तौर पर रमायै नमः इस मंत्र का जप करते हुए आप अपनी दिवाली को प्रशस्त कर सकते हैं। ये ह्रीं और श्रीं जो है महालक्ष्मी के बीज माने जाते हैं। इन सब बीजों को उपयोग करते हुए विभिन्न मानव मंत्रों के साथ, विभिन्न नामों के साथ हम इन मंत्रों का आपके निमित्त बता रहे हैं, तो आप इसका लाभ ले सकते हैं। वहीं धनु राशि वालों के लिए सबसे श्रेष्ठ मंत्र रहेगा ओम ख्यात्रेय नमः। इस मंत्र का जप करें, कल्याण के योग बनेंगे। मकर राशि वालों के लिए ओम ललितायै नमः। आज ललिता जयंती भी है, तो ऐसे में भगवती का विशेष मंत्र जप करके आप कल्याण का मार्ग प्रशस्त कर सकते हैं। कुंभ राशि वालों के संबंध में बात करें तो आपका शनि बहुत सुंदर स्थिति में हो गया है, शनि मार्गी भी हो गए हैं, तो आपके लिए सबसे मंत्र रहेगा ओम श्रीं रिद्धिदात्रेय नमः। इस मंत्र का जप करते हुए कल्याण का मार्ग प्रशस्त करें। मीन राशि वालों के बृहस्पति तो वैसे ही स्वग्रही चल रहे हैं और अभी मार्गी भी होने वाले हैं, तो आपके लिए जो मंत्र रहेगा ओम ह्रीं सिद्धिदात्रेय नमः। इस मंत्र का जप करते हुए इस दिवाली को और शुभ कर सकते हैं, कल्याण का मार्ग प्रशस्त कर सकते हैं।
अच्छा आचार्य जी, श्री हरि का कितना महत्व पूजा के दौरान?
देखिए, श्री यंत्र अपने आप में चमत्कारी है। आपने समस्त पूजा करते वक्त इस श्री यंत्र की पूजा करी, इस श्री यंत्र को स्थापित किया और षोडशोपचार ने श्री यंत्र की पूजा करी। ये श्री यंत्र भारतीय मंत्र विज्ञान का बड़ा अद्भुत चमत्कार है। कहा जाता है कि इस श्री यंत्र जहां रहते हैं साक्षात भगवती महालक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। इसके अंदर बिंदु, त्रिकोण, कई प्रकार की चीजों का समाविष्ट किया गया है। तो कोशिश करें पूजा के उपरांत आप किसी भी करियर के अंदर है, किसी भी व्यवसाय के अंदर है, या साधारण अपने घर को चलाते हैं, भूमि का व्यवसाय करते हैं, तो वहां विशेष तौर पर दीपावली महारात्रि के दिन इनका विशेष तौर पर पूजन कर कर अपने व्यवसायिक स्थल पर या घर पर इन श्री यंत्र को अवश्य स्थापित करें। ये श्री यंत्र को स्थापित कर कर आप कल्याण का मार्ग प्रशस्त कर सकते हैं। ये मंत्र विज्ञान का चमत्कार है। महालक्ष्मी के श्री सूक्त का जप करते हुए आप जीवन में अनेक प्रकार से कल्याण का मार्ग प्रशस्त कर सकते हैं। ये श्रीयंत्र जो है विशेष तौर पर आपके समस्त प्रकार के कष्टों को दूर करेगा, महालक्ष्मी कृपा आपके जीवन में उपस्थित करेगा। तो अवश्य पूजन के उपरांत इनको अपने घर में स्थापित करें, आप व्यवसाय में स्थल में स्थापित करें, और यदि आप ऑफिस में काम करते हैं, कहीं नौकरी करते हैं, वहां भी इसको रख सकते हैं। नित्य प्रति पूजा करें। सबसे पहले अपने कार्यस्थल को पवित्र किया जाता है ना, तो वहां कार्यस्थल को पवित्र करने के उपरांत आप इनको वहां स्थापित कर कर आप नित्य प्रति कार्य को आरंभ करने से पहले इनको नमन कर लें, थोड़ा पुष्प अर्पित कर दें, भाव अर्पित कर दें, कल्याण का मार्ग प्रशस्त होगा। दिवाली का शुभ लाभ आपको अवश्य प्राप्त होगा।
तो कैसे आपको पूजा करनी है ये आपने जान लिया है, कैसे माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना है जिससे आपके घरों में और आपके जीवन में हमेशा खुशियां बनी रहे, आपके जीवन में धन वर्षा हो। इस तरीके से आप लोग पूजा करिए। यही हमारी कामना है कि आप लोग हमेशा स्वस्थ रहे और खुश रहे। एक बार फिर से आप सभी को शुभ दीपावली।
ओम सेवन्तिकाम गुलजं भगपाटलाब्जये पुन्नागजातिकरवीरलसालपुष्पै बिल्वा प्रवाल तुलसी जलमाञ्जलि त्वां पूजयामि जगदीश्वर मे प्रसीद। नाना सुगंध पुष्पाणि यथा कालोद्भवानि च पुष्पाञ्जलिर्मया दत्तं गृहाण परमेश्वरी भगवते नमः।